Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर। स्पोकन इंग्लिश के इस सफ़र में हम छोटे छोटे टास्क आपको दे रहे हैं कि आप उन छोटे टास्क को कंप्लीट करें जहां आपको इंग्लिश में वन मिनट से टू मिनट तक बोलना है। अब उसके लिए आप कोई भी छोटे और आसान टॉपिक ले सकते हैं। ऐसा ही एक टॉपिक मैं आपके लिए लेके आया हूँ। आप पहले इसको ध्यान से सुनें, पढ़ें और फिर खुद पेपर पेन लेकर लिखकर बिना देखे बोलने की प्रैक्टिस करें। तो टॉपिक है टी प्रिपरेशन, चाय कैसे बनाते हैं। कितना सिंपल टॉपिक है, आप में से लगभग सभी लोगों ने चाय खुद बनाई होगी। आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट लाइन है fill a sauce pan with water. Sauce pan यानी गहरा बर्तन, गहरे बर्तन को पानी से भरो and place it on the stove over medium heat, और उसको स्टोव पर रख दो मीडियम हीट पर। Number two, once the water starts simmering, जब पानी सिमर करने लग जाए, सिमर का मतलब होता है धीरे धीरे उबलने लग जाए, ऐड टी लीव्स, उसके अंदर आप चाय की पत्तियां डालो, खास तौर पे black tea according to the desired strength, जितनी की आपको ज़रूरत है, जितनी स्ट्रॉन्ग आप चाय पीते हो उसके हिसाब से। थर्ड, ऐड क्रश्ड जिंजर, कुटी हुई पिसी हुई जिंजर उसमें डालो, अदरक, लगभग आधा inch, and a few crushed cardamom pods. Cardamom का मतलब होता है इलायची, कुछ कुटे हुए पिसे हुए इलायची के दाने भी उसमें डालो for added flavour, extra flavour के लिए। Allow the tea to simmer, चाय को सिमर होने दो। सिमर का मतलब होता है जैसे पानी हल्का सा उबलने लगता है और हिलने लगता है, ऐसे उस चाय को सिमर होने दो फॉर अ फ्यू मिनट्स, कुछ मिनट्स के लिए। Until it reaches the desired colour and aroma, जब तक कि वो पहुंच जाए जितना आपको चाहिए वैसा कलर आ जाए और वैसी खुशबू आ जाए, एरोमा यानी खुशबू। मीनवाइल, इसी बीच, in a separate small sauce pan, एक साइड में अलग सॉस पैन रखो और हीट करो मिल्क को बेस्ड ऑन योर प्रेफरेंस, जैसी भी आपकी इच्छा है उतना उसको गर्म करो। यूजुअली वन फोर्थ से लेके आधा कप पर सर्विंग, अगर एक कप चाय बनानी है तो वन फोर्थ या हाफ मिल्क ले लो। Six, when the tea has simmered to your liking, जब चाय उतनी उबल गई है जितना कि आप चाह रहे हैं, pour the heated milk into the saucepan, उस गर्म दूध को सॉस पैन में डाल दो and let it come to a gentle boil, उसको हल्का उबलने दो। Seventh point, stir in sugar according to taste, चीनी मिलानी है आपको, स्टिर मतलब मिलाना।
Usually about one to two teaspoons per cup, लगभग एक से दो teaspoon. Let the tea simmer for another minute. चाय को एक मिनट और सिमर होने दो। Allowing the flavours to melt. अच्छे से सारे फ्लेवर्स उसके अंदर मेल्ट हो जाएं, यानी कि मिक्स हो जाएं। Ninth point, strain the tea into cups. चाय को कप्स में छान लो यूजिंग अ टी स्ट्रेनर और सीव, छलनी की मदद से। स्ट्रेनर और सीव दोनों का मतलब होता है छलनी। Discarding the tea leaves and spices, जो चाय की पत्तियां हैं और मसाले हैं उनको हमने डिस्कार्ड कर दिया, अलग कर दिया। Serve hot and savour the rich and aromatic Indian style tea. गरम गरम सर्व करें और सेवर, सेवर का मतलब होता है स्वाद लें इस रिच और खुशबूदार इंडियन स्टाइल चाय का। एक छोटा सा टॉपिक था जिसमें सिर्फ दस लाइनें थी। आप भी कोशिश करो, इसको प्रिपेयर करो और फिर अपने कज़िन को, अपने ब्रदर को, अपने फ्रेंड को बिना देखे सुनाओ। ऐसे ही प्रैक्टिस करने से इंग्लिश आपको आएगी। Practice makes a man perfect. फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। डॉक्टर प्रतीक को इजाज़त दें। Don't forget to like, share and subscribe. अपना फीडबैक भी दें कमेंट बॉक्स में, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है।